Hey everyone, welcome to Raj economics and commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज है Economics MCQ Series का डे नंबर 14। ठीक है, देखिए ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट सीरीज चल रहा है। मुझे उम्मीद है आप सभी बच्चे सभी वीडियो को देख रहे होंगे। डे 14 है, मतलब 13 दिन का वीडियो अपलोड हो चुका है। डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया हुआ है, जरूर उसको पूरा देखिएगा। ठीक है, तो चलिए आ, आगे बढ़ूं उसके पहले बता दूं, जो भी बच्चे बीए Economics, एमए Economics के स्टूडेंट हैं या फिर CUETpgeconomics के स्टूडेंट हैं, UGC-NET हो Economics या कॉमर्स का, है ना, या TGT PGT के स्टूडेंट हैं, तो भाई आप लोगों से रिक्वेस्ट है, है ना, हमारा ऑनलाइन क्लासेस चलता है। मेरा mobile application Raj Economics RECC download कीजिए। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए, है ना, इस नंबर पे व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं। बाकी अगर आप Ranchi से हैं, Ranchi झारखंड से हैं, ठीक है, तो हमारा ऑफलाइन सेंटर Ranchi में चलता है, आप यहाँ पे आके विजिट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर 66 हमारा कहता है, a profit maximising firm will stop production in short run if price is. कहता है एक ऐसा फर्म जो प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने को देखता है, वो अल्पकाल में शॉर्ट रन में अपना प्रोडक्शन रोक देगा। कब रोकेगा? When less than average cost, जब प्राइस जो है, क्या प्राइस जब है लेस देन एवरेज कॉस्ट हो तब, या बिलो मार्जिनल कॉस्ट, अगर प्राइस जो है लेस है किससे, मार्जिनल कॉस्ट से, या फिर less than average variable cost, मतलब price less than average variable cost है, या price equal to average cost है। ठीक है, चार ऑप्शन है, चारों में क्या सही होगा, देखिए ध्यान से समझिए। आपको मैं बता दूं एक डायग्राम से, ये हमारा एवरेज कॉस्ट होता है, ठीक है, ये हमारा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट है, है ना, ये हमारा मार्जिनल कॉस्ट है। ठीक है, तो कहता है प्राइसेस जब हो ना, इस जगह पे अगर प्राइस पी हो, है ना, मतलब एमसी इक्वल एसी है, ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है, इस प्राइस पे मार्जिनल कॉस्ट और एवरेज कॉस्ट बराबर है, यहाँ पे नॉर्मल प्रॉफिट मिलता है। क्या मिलता है? नॉर्मल प्रॉफिट मिलता है, और इसके ऊपर में सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब कहता है अगर प्राइस हमारा P से P1 के बीच में हो, ठीक है, तो यहां पे लॉस हो रहा है। क्या हो रहा है? लॉस हो रहा है। ठीक है, क्योंकि प्राइस जो है एवरेज कॉस्ट से कम है, तो यहां पे लॉस हो रहा है इस प्राइस पे। ठीक है, तो ये जो प्राइस, इस प्राइस मतलब P से P1 के बीच में अगर है तो लॉस हो रहा है, और ये जो P1 price है, ये पॉइंट जो है इसको शट डाउन पॉइंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शट डाउन पॉइंट। मतलब कोई फर्म अगर अपना वेरिएबल कॉस्ट भी नहीं निकाल पा रहा है शॉर्ट रन में, तो वो शट डाउन की स्थिति में आ जाएगा, वो अपना फर्म बंद कर देगा, प्रोडक्शन करना छोड़ देगा, ठीक है। अगर उससे नीचे तो ये तो फिर ये रीजन तो खैर छोड़ ही देगा, उससे P1 से प्राइस कम हो ही नहीं सकता, उससे कम होगा तो फर्म ही छोड़ देगा, प्रोडक्शन करेगा ही नहीं, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि प्रोडक्शन करना कब रोक देगा, जब प्राइस जो है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट से भी कम हो जाए, ठीक है। मतलब कम से कम वेरिएबल कॉस्ट तो निकलना चाहिए शॉर्ट रन में, ताकि लॉन्ग रन में वो बाकी चीजों को मेंटेन कर सके, ठीक है। तो अगर price less than average variable cost है तो profit maximising firm short run में प्रोडक्शन रोक देगा, ठीक है। नेक्स्ट कहता है if the demand curve is rectangular hyperbola. देखो डिमांड कर्व जो है, है ना, ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, है ना। मतलब प्राइस जब चेंज होता है जितना परसेंट है उतना ही परसेंट अगर क्वांटिटी में भी चेंजेस आए, ठीक है, ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला डिमांड कर्व होता है। मतलब परसेंटेज चेंज इन प्राइस और परसेंटेज चेंज इन प्राइस दोनों, मतलब percentage change in quantity and percentage change in price दोनों सेम हो, मतलब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला डिमांड कर्व में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होता है, इक्वल टू वन होता है, इसका न्यूमेरिक वैल्यू वन होता है, ठीक है। इजी क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 68 कहता है which, uh, which one of the following statement describe perfectly elastic demand correctly. देखो परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कर्व का मतलब होता है ये होता है, है ना, मतलब ऐसे सिचुएशन में there is no change in price, ठीक है, और प्राइस में कोई चेंज नहीं तो क्वांटिटी Q भी डिमांड हो सकता है P प्राइस पे, Q1 भी हो सकता है, Q2 भी हो सकता है, एनीथिंग इज पॉसिबल। यहाँ पे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो होता है वो इनफाइनाइट हो जाता है, ठीक है। तो क्या होगा, ऑप्शन है the change in demand in proportion to change in price, नहीं, दोनों proportion change in demand and price दोनों सेम रहेगा तो elasticity of demand equal to one होता है, ठीक है, ये तो होगा नहीं। That, uh, change in demand is less than the proportional change in, uh, price, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, uh, लेस देन वन होता है, प्राइस में जितना चेंज हुआ उससे डिमांड में कम चेंज, तो elasticity of demand less than one होगा। Any amount of good can be bought at the fixed price, fixed price पे कुछ भी कमोडिटी खरीदा जा सकता है, बिल्कुल यही ऑप्शन हमारा है, ठीक है। फिर there is no change in demand, ये तो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जीरो होगा, परफेक्टली इनइलास्टिक होगा, ठीक है। यहाँ परफेक्टली इलास्टिक पूछा था, परफेक्टली इलास्टिक में फिक्स प्राइस पे कुछ भी डिमांड पॉसिबल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the opportunity cost of a factor production is. एक फैक्टर प्रोडक्शन का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होता है? देखिए कहा जाता है ना, जैसे मान लीजिए आपके पास है ना, आप अभी काम कर रहे हैं जहां पे आपको पचास हजार मिल रहा है, ठीक है, आपको कहीं दूसरे जगह ऑफर हुआ सिक्सटी थाउजेंड का, एक बीइंग अ रैशनल कंज्यूमर आप यहाँ पे चले जाओगे, ठीक है। तो आपका बेस्ट अल्टरनेटिव क्या है? अगर ये ना रहे तो बेस्ट अल्टरनेटिव हमारा पचास हजार है ना, this is our opportunity cost, ठीक है, ये क्या हमारा opportunity cost. Next best alternative भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो हमारा सी नंबर ऑप्शन है what it can earn in the best alternative use. Best alternative use में वो कितना कमा सकता है, वही हमारा एक फैक्टर का क्या होता है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होता है, ठीक है। चलिए सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, for a firm in perfectly competitive market the average and marginal revenue curve coincide because. देखो परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट में आपको पता होगा एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू दोनों ही दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। और ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्राइस यहाँ पे जो होता है वो फिक्स्ड होता है। क्या होता है? प्राइस फिक्स्ड होता है, ठीक है। और प्राइस फिक्स क्यों होता है? इंडस्ट्री में जो प्राइस डिटरमाइन होता है उसी प्राइस को फर्म, बाकी जो फर्म होंगे वो एडॉप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट में क्योंकि फर्म प्राइस टेकर होता है इसीलिए प्राइस वहां फिक्स होता है और एवरेज रेवेन्यू जो होगा वो क्या होगा, मार्जिनल रेवेन्यू के बराबर होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा पहला ही होगा, the firm is a price taker, ठीक है। This is all about, uh, today's question, है ना। आज का क्वेश्चन जो है वो डिस्कस हो गया है, बाकी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।